एक्षिली मोस्ट इंपोड़नेट इसलिए है कि एकदम जल्दी से स्ट्राइक करता है कि कैसे सॉल्व किया जाए दूसरा तरीका हमें जल्दी से स्ट्राइक करता है कई बार दो-तिन वार जेए में आ चुका है लेकिन जो स्ट्राइक करता है उससे कैल्कुलेशन बहुत ज़्यादा होती है उससे पसी जाते हैं ठीक है कि नहीं अब ढंक्षे सुनना हूँ लिखो एरा ढंक्षे इफ X1, Y1 is point of tangency as point of tangency is given is given as point of tangency and AX plus BY plus C equal to 0 is given as tangent at point of tangency is given as tangent at point of tangency and such type of variable circle is required यह देखे then consider it as X minus X1 का whole square plus Y minus Y1 का whole square plus lambda times AX plus BY plus C equal to 0 most important most important है जी क्यों important है कि directly strike करता है कि X square plus Y square plus 2G X plus 2FY plus C equal to 0 मालने अगर यह point of tangency है तो उसको satisfy करेगा यह equation मना लेगे point of tangency है तो land पर भी लाई करेगा दूसरी equation मना लेगे यह tangent है तो center से length of perpendicular radius के बरावर करते हैं करते रह जाएंगे लेकिन आपको कभी भी इस type की situation आ जाए कि point of tangency दिया है और वहाँ पर tangent की equation भी given है और ऐसे variable circle की equation हमें assume करनी पड़ रही है तो यह assume करी है बहुत फाइदा होगा solve हो जाएगा solve तो इससे भी होगा मैं इसको explain करता हूँ यह कोई नई बात नहीं है आप लोग जानते ही है concentrate करना और डंक से सीखना यह explain कर चुका हूँ लेकिन इस तरीके से explain नहीं किया है डंक से देखना मैंने सबसे पहले कहां से start किया था family of circle explain करना इस तरह से मतलब अगर इसकी equation क्या है L equal to 0 है और यह क्या है S equal to 0 है ठीक है न तो A और B common point है तो A और B से पास होने वाले infinite circle की equation क्या थी S plus lambda L equal to 0 Got it ओके इसी को फिर diameter बना दिया था एक circle मालब होना था तो उसकी family बताई थी मैंने इसको थोड़ा से इधर shift करके फे क्या बना दिया था tangent बना दिया था बात समझ में आ रही है कि ने अब मैं क्या कर रहा हूँ let मेरे पास यह है दंक से सुनना हूँ यह tangent है इसमें तो interested हुई में यह L equal to 0 है और यह मेरे पास circle है like this ठीक है और इसकी equation है S equal to 0 अपने फाइदे के लिए मैं इसे ऐसे लिख रहा हूँ X minus X1 का whole square plus Y minus Y1 का whole square minus R square equal to 0 ठीक है मुझे यह बताओ कि कोई भी circle मेरे कोई इससे कम radius का circle मालूम है तो भी यह चलेगा चलेगा कि ने मालू यह circle ना मालूम होके मुझे same touch करने वाला दूसरा circle मालूम है लेकिन इसकी radius क्या है काम है समझ गए या radius जादा है वो भी चलेगा अब कम जादा होते होते दंग जे सुनना equation किस type की बन रही है x- x1 का whole square plus y- y1 का whole square minus r square plus lambda times l equal to 0 यही तो चल रहा है अगर इसका इस family मैंसे कोई भी ले लूँ एक finite से ही है तो एक member तो वो भी है जो जिसकी radius कितनी है 0 तो वो case कैसा हो जाएगा उसमें यही क्या बन जाएगा point of tangency यह nothing else है मतलब जो आपको बताये गया है इससे पहले result वो यही है r को 0 वाला circle भी काम करेगा ultimately यह क्या कर रहा है quadratic term लाने का काम कर रहा है और कुछ नहीं कर रहा है y-y1 whole square plus lambda l equal to 0 समझ गए कि नहीं है इसका जो center होगा उससे tangent पे length of perpendicular कितनी आएगी निश्यत तोर पे r ही आएगी समझ गए यह कोई doubt इसमें मतलब जैसे s plus lambda l equal to 0 है तो s जो circle है जो बहुत सारे circle possible है उसमें से मैंने कौनसे circle consider कर लिया है point circle जिसकी radius कितनी है 0 तो यही तो मैंने बताया है कि जब तब यह point of tendency भी यही बन गया है और यह ऐसे वाले circle होते थे वह आला circle भी यही बन गया है बात समझ जा गए जहां समझ आए तो कभी भी आपको और आपको doubt आ रहा है कहीं कि भाई यह circle गलत माना है मैंने तो आप check कर सकते है x1, y1 से इस पर आप x1, y1 से l पर length और perpendicular निकालेंगे तो वो इसकी क्या हैगी radius आएगी समझ रहें कि ने इसकी radius कितनी होगी इसका center कितना होगा इसके center से l equal to 0 पर जो length निकालेंगे वो क्या हैगी इसकी radius आएगी हर case में बातसंज में आवे रहें कि समझ आगे हैं कोई doubt है यह थोड़ा ज़्यादा important है समझ आगे समझ आया कि नहीं एक problem लिख लो इसकी क्योंकि यह ज़्यादा important इसकी है क्योंकि information जो given होती है उससे दूसरी approach ज़्यादा आसान ही से आसान लगती है लेकिन आसान होती नहीं है अगर यह strike करता है तो लिखिए रहाँ find the equation of circle for which y equal to 2x plus 1 is equation of tangent at 1, 3 and circle cut the given circle x square plus y square plus 4x plus 2y equal to 0 ortho gonna lie मतलब ऐसा लग रहा है सब known हैं लेकिन बहुत सारी equation बन जाएंगे अगर दूसरी किसी approach से जाएंगे तो ตस्बस्ग करता है वह टूसरी को च FrançaisWow करने का एसना जाएंगे उना के ब करता है उना करता हैं पष़गा के А उन्मादोधे अन्मादोपेश्या जाएंगारultान का जाता है करता हैं उना का जशभ चार्वकता है स Acts was बागते किसका का 9aken आ गया? नहीं आ रहा गया? देखें जे रहा हैं, सर्कल क्या मानेंगे? x-1 का whole square, y-3 का whole square, plus lambda times y-2x-1 equal to 0. इसको अर्टोगोनली कट कर रहा है, तो g1 की value कितनी है? minus 2, f1 की value कितनी है? minus 1, c1 की value कितनी है? 0, g2 की value कितनी है? क्या कितना आगा, g2 की value कितनी है? x का coefficient कितना आ रहा है? minus 2 lambda, minus 2, by 2, यही आ रहा है न? और f2 की value कितनी है? लेंब्डा माइनस 6 अपान 2 तो अपने पास क्या था 2 G1 G2 प्लस 2 F1 F2 उक्वल टू C1 प्लस C2 यही था ना और C1 की वेलू कितनी है C2 की अरे C2 की यह 1 और 4 नहीं 10 10 मानस लेंब्डा तो अब क्या अप्लाई करेंगे 2 G1 G2 तो G1 G2 की वेलू कितनी हा रही है 4 लेंब्डा प्लस 4 यह आ रही है ने 2 G1 G2 2 F1 F2 मानस लेंब्डा प्लस 6 इक्वल टू C1 प्लस C2 10 मानस लेंब्डा यही आ रहा है क्या डंग से चेक करना यह तो लेंब्डा की वेलू कितनी हा रही है लेंब्डा इक्वल टू कितना हा गया यार फोर लेमडा जीरो आगे गया है है देखने है रहे है अरे पॉइंट सेर्क्ल आ रहा है सिकर्ट करने वाल आ गया आ सकता है कि कितना है है जीवन सही है जीटू सही है टू जीवन जीटू तो उड़ गया तो प्लस फोर लेमडा प्लस फोर सही है टू एब बन एब टू मानेस लेमडा प्लस ट्वैल नहीं मानेस लेमडा प्लस सिक्स है इकोल टू सी वन प्लस सी टू सही तो यार यही तो था कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं कि अरे जीवन गलत लिखाए गया नहीं गलत लिखाए सेंटर तोरी नहीं निकालना 2 यह तो सही है जीवन को लगाएंगे तो कितना यह है तू जीवन जीटू कितना यह अंे है 2G1 G2 क्या प्लाई करेंगे और्थोगोनली कट करना है तो 2G1 G2 प्लस 2F1 F2 इक्वल तो C1 प्लस C2 कितना है 2G1 G1 कितना था माइनस 4 Lambda minus 4 2F1 F2 कितना है प्लस Lambda minus 6 इक्वल तो C1 प्लस C2 कितना है 10 minus Lambda नहीं अब तो अलग आएगा कोछान से तो minus minus 2 Lambda की value कितनी आ गई 20 Lambda की value minus 10 आ रही है करो भाई अब तो करो कुछ लेम्ना कितना आ रहा है माइनस 10 आ रहा है जीटू का लिए नेगेटिव इतना आई रहा है ना जीटू की यहाँ पर प्लस 2fy प्लस c equal to 0 होता ना समझ गए तो आल तो दूसरी अप्रोच भी हो सकते हैं लेकिन ये बात आप लोगों ध्यान रखनी चाहिए और मुझे रखता है ध्यान रखेंगे आप समझ आगे हैं है तो family of circle में जो भी अभी तक बताया है मैं एक बात द्वारा से repeat कर रहा हूँ line chord हो मतला दो जागे cut कर रही हो तो भी s plus lambda l equal to 0 line tangent हो s plus lambda l equal to 0 point और point of tendency हो तो x minus x1 का all square plus y minus y1 का all square plus lambda l equal to 0 दो point हो तो हम कैसे करेंगे x minus x1 x minus x2 plus y minus y1 y minus y2 और plus lambda times l line का expression equal to 0 और बाहर भी line है तो वो family of क्या होगी coaxial system of circles समझ गई है कोई doubt यहाँ तक है ठीक है कि नहीं आगे लिखे चलिए कुछ important points और लिख लो लिखे चलिए एक result लिखे when equations of sides of triangle are given important है याद भी रखना है पैसे मैं explain भी कर दो हूँ आपको याद भी करना है लेकिन when equations of sides are given how we get when equations of sides of triangle are given how we get equation of circumcircle without evaluating vertexes नंक शुनना है कि कोई भी सेकेंड डिगरी का कर्प के रेप्रेजेंट करता है मतलब सरक्ल पेरा बोला है लेफ साय पर बोला ये कुछ रेप्रेजेंट करता है तो जो ABC से पास होंगे अच्छे ये L1 इक्वल टू जीरो ये एक्विशन है लेड अबी की और B C की एक्विशन है L2 इक्वल टू जीरो, L3 इक्वल टू जीरो और AC की एक्विशन है L2 इक्वल टू जीरो इसका मतलब क्या है AB पर कोई पॉइंट लाई करेगा तो उस पॉइंट के लिए क्या होगा expression L1 इक्वल टू जीरो तो मैं two degree के expression लिख रहा हूँ sequence में लिखके ध्यान से देखना L1 L2 plus lambda times L2 L3 plus mu times L3 L1 equal to 0 तो यह second degree का term होगा के नहीं होगा variable है lambda और mu होगा भाई linear को multiply कर रहा है second degree आज़ा है कि क्या दिखकत है lambda और mu क्या है variable है तो यह second degree का क्या है कर वे अब ध्यान से सुना A के लिए क्या क्या जिरो होगा logic से या है यह A के लिए क्या क्या जिरो होगा L1 और L2 B के लिए क्या क्या जिरो होगा L1 और L3 C के लिए क्या क्या जिरो होगा L3 and L2 तो मैं ये चेक कर रहा हूँ कि ये जनरल को ने के passing through ABC तंग चे सुटना कैसे है कि एक के लिए L1 और L2 0 हो गया तो ये कुछ भी हो variable को ने के लेकिन L1 और L2 2 0 हो तो ये वाला time क्या हो गया 0 ये भी क्या हो गया 0 ये भी क्या हो गया 0 लेकिन इसका मतलब क्या हुआ ये कुछ भी represent करें लेकिन जो ये represent करेंगा वो निश्चित तौर पर कहां से बास होगा एसे बात समझ में आगे रहा ये बात समझ में आई करें अरे एक के कॉडिनेट के लिए expression 0 हो जाएगा ना एके कॉडिनेट के लिए expression कैसा होगा बताओ ना यार एके कॉडिनेट के लिए expression कैसा होगा L1,0,L2,0 तो ये पूरा expression क्या आजाएगा 0 तो किसी के कॉडिनेट के लिए expression 0 हो जाएगा इसका मतलब क्या है वो point उस पर laya कर रहा है B के लिए भी expression 0 हो रहा है B भी लाई कर रहा है C के लिए भी expression 0 हो रहा है तो C भी लाई कर रहा है इसका मतलब क्या है कि lambda और mu variable है इसलिए ये variable konic है लेकिन ABC के coordinate इसे satisfy कर रहा है तो it is the variable konic passing through A, B, C note कर लो if L1 equal to 0 L2 equal to 0 and L3 equal to 0 are three equations of sides of triangle A, B, A, C and B, C अताव linear expressions है then L1, L2 then L1, L2 plus lambda times L2, L3 plus mu times L3, L1 equal to 0 represent the variable konic और भी दूसरे तरीके हो सकते हैं vertex वगरा निकाल के लेकिन ये भी ध्यान रहा है represent the variable konic passing through A, B, C passing through A, B, C passing through A, B, C समझा है लेकिन yes अरे यार थोड़ा से कम क्यों चलाता है मेरी ये बात समझ में नहीं आई है तेरी ये बात समझ में नहीं आ रही है L1 और L2 क्या है linear expression है इतना strike किया बहुत अच्छी बात है कि lambda और mu को 1 रग दें तो circle हो जागा लेकिन correct strike नहीं किया ये गंदी बात है 3x 2x-3y-1 मान लो एक ये line है 1x-y plus 1 equal 2 है तीसरी और कुछ है तो lambda और mu को 1 रगने पर वो circle तो नहीं आ जागा उस lambda और mu special निकालने पड़ेंगे ये product करके लिखना पड़ेगा और lambda mu कैसे निकालेंगे जो product आएगा उसमें x square और y square का coefficient equal करेंगे और x y का coefficient क्या करेंगे 0 तो हमारे पास क्या आजागा जो lambda और mu आएगे उनके लिए ये कोने क्या बन जाएगा circumcircle बात सब्समें आ रही है कि ने लिख लो है रहा if we want the equation of circumcircle if we want the equation of circumcircle then we get the values of lambda and mu then we get the values of lambda and mu by applying the conditions by applying the conditions coefficient of x square equal to coefficient of y square coefficient of x square is equal to coefficient of y square a equation and coefficient of x y equal to 0 तो अपने पास कितने वैरियवल है दो वैरियवल है लेंड़ा और व्यू एक्विशन कितने बन जाएगी दो उनको निकाल लेंगे हो जाएगा खतम समझ गए कि नहीं प्रॉड्रम लेने की जरूवत है कि समझ में आ गया है है जरूवत है यह बगवान क्या कैलक्रेशन करवाओगे यार एक बहुत आसान सी प्रॉड्रम ले लेता हूँ चलो लिखो यह रहें इस अप्रोच से करना है इसलिए मैं बता रहा हूँ वैसे दो लाइन में हो जाएगा यह अप्रोच शीखनी है लिखिए अप्लाइंग दा एबब अप्रोच ऐसे लिखो अप्लाइंग दा एबब अप्रोच फाइंड दे इक्वेशन अफ सर्कम्सर्किल एबंग साइट्स एक्स इग्वल डू जिरू य इग्वल डू जिरू एग्वल डू जिरू एग्वल डू बई आप असीय मत माना यह प्रोच शे बहुत जल्दी हो जाएगी लेकिन कुछ प्रोब्लम हैसी भी होँगी बड़ी बड़ी लाइन्स दे दी परानी अप्रोच से करते ही रह जा होगी बस बात संज में आ रही है ने यह तो बहुत आसान है यह क्या आ गया root 2, equation क्या आनी चाहिए, x-1 का all square, plus y-1 का all square equal to 2, यह आनी चाहिए, अब पुन अपनी अप्रोच से करते हैं, इसकी equation क्या है, x equal to 0, इसकी y equal to 0, इसकी क्या है, x plus y, यह पुरानी अप्रोच से कर लिया, minus 2 equal to 0, अब यह जो सीखा है, उसको apply करके करते हैं, बात समझना आईगे नहीं, इसमें तो कोई दिख्रेत हैं नहीं, क्या होगी, center नहीं 90 है न, क्या था, क्या बता है था, l1, l2, मतलब xy, plus lambda times l2, l3, y, x plus y, minus 2, plus mu times l3, l1, x, x plus y, minus 2, equal to 0, xy के coefficient 0 करना, xy के coefficient कितना आ रहा है, 1 आया है यहां से, plus, यहां से कितना रहा है, यहां से कितना रहा है, lambda, इदर से कितना रहा है, mu, equal to 0, एक equation यह आ गई, और x square के coefficient कितना रहा है, y square के lambda आ रहा है, और x square के, mu आ रहा है, mu, तो lambda equal to, mu equal to कितना आ गया, minus 1, y2, substitute करके देखना, और answer चेक करना, same है कि नहीं, substitute करिए, और answer चेक करिए, अरुए. है से माना झी है अगया थीक है मझे लगतर तरीका तो समझ में आ गया है आगे लेकिए चलिए लेकिए कैंच लगतर्स का डिल किगे रूह द लगतर्स दिखिंग है ने रूँक्ये ने विन when four sides of quadrilateral are given, when equations of four sides of triangle are given, how we check quadrilateral is cyclic or not, how we check quadrilateral is cyclic or not, and if cyclic, how we get the equation of circumcircle, without evaluating vertexes, without evaluating vertexes, बहुत ध्यान से देखना और समाजना वस, एक्जाम्पल भी नहीं लोगँगा, इसलिए डंक से समाजना, बाद में एक साथ दे ले ले जाएंगे, डंक से सुनना, ट्राइंगल में essential होता है circumcircle का exist करना, क्या quadrilateral में essential होता है? नहीं, डंक से सुनना, जनरल कोनिक क्या होगा, जो चारो वर्टेक्स से पास होगा, logic से लिक रहे हैं, L1 L3 प्लस lambda L2 L4 इक्वल टू 0 डंक से सुनना, लेमडा variable है इसलिए यह variable है, एक लिए क्या क्या 0 होगा? इसकी दूसरी अप्रोच यह भी हो सकती है, कि A, B, A, B, D से पास होने वाले हम क्या निकालें? सर्कल निकालें, B, C, D से पास होने वाले क्या निकालें? सर्कल निकालें, दौनास चेम होंगे तो यह कैसा हो जाएगा? 400 यह पास होगा वह सर्कल, लेकिन उसले अप्रोस से नहीं जाना ध्यान से देखना है L1 L3 प्लस लेमडा L2 L4 इकोल टू 0 A के लिए क्या क्या जीरो होगा L1 और L4 तो क्या ये क्वोने के से पास होगा Yes L1 और L4 0 है लिखनी रहा मैं बात सुझने आगे रहे हैं जी दिखा ही दे रहे हैं आपको B के लिए क्या क्या 0 है L1 और L2 ध्यान करिए मैंने डियागोनल की कुछ लिखना सिखाया था तब इस टाइप का कुछ यूच क्या था तो L1 L2 0 तो भी ये 0 होगया C के लिए क्या है L2 और L3 वो भी पास कर रहा है D के लिए L4 L3 वो भी से सटिस्फाई कर रहा है तो इस दा जनर्नल कोनिक पासिंग थ्रू A, B, C, D लिखलो गर है इफ लेम्डा इस वेरिबल इस दा जनर्नल कोनिक ये सेकंड डिगरी की क्योशन आएगी क्यों आएगी सेकंड डिगरी की क्योशन भई लीनियर है सब इट इस दा जनर्नल कोनिक पासिंग थ्रू A, B, C, D गट इट सही है अब ध्यान जो सुनना कोई कोनिक सरकिल था तो कितनी कंडिशन्स वैलिड होनी चाहिए X स्क्वाइर का कॉफिशेंट Y स्क्वाइर के कॉफिशेंट के इक्वल और XY का कॉफिशेंट 0 मेरे पास कंडिशन कितनी है दो X स्क्वाइर का कॉफिशेंट इक्वल टू Y स्क्वाइर का कॉफिशेंट and XY का कॉफिशेंट 0 वैरियावल कितने एक से अलग-लग value आ रहे हैं इसका मतलब क्या है साइक्लिक नहीं है और अगर साइक्लिक है तो उस lambda के लिए वो क्या आ जाएगा जो स्वेम आ रहा है equation of circumcircle लिख लो है रहा है for circumcircle for circumcircle apply the condition for circumcircle apply the condition coefficient of x square equal to coefficient of y square first coefficient of x y equal to 0 if from the these conditions from these conditions we get same value of lambda we get same value of lambda then quadril is cyclic and we easily get the equation of circumcircle and if we get different values of lambda then quadrilateral is not cyclic and if we get different values of lambda then quadrilateral is not cyclic ठीक है ये समझ आया थोड़ा ज़ा आगे अगे नहीं है एक लिखना है यहरा प्रॉलम check the check quadrilateral formed by x equal to 0 y equal to 0 y equal to x plus 1 and y equal to 2x minus 1 is cyclic or not answer मैं पहली बता देता हूँ आपको लेकिन आपको इससे प्रॉस्चे करना है जान से देखिए कहां कट करेंगे यह यह बनेगा ऐसा कुछ बनेगा न O A B C ऐसा यह बनेगा है answer मैं पहले बता दूँ cyclic होगा कि नहीं होगा cyclic नहीं होगा यह answer सुन लें क्यों नहीं होगा है answer सुन लें पहले हो सकता है दूसरे तरीके से आप कई पर आस्तानी से निकाल सकते हैं यह भी वैसा ही गहसा है जब दूसरे तरीके से आस्तानी से आ रहा है यह मुझे डिरेक्ट दिखाई दिरा है यह एंगिल कैसा है 90 से कम यह कितना है 90 तो इनका सम कैसा हो गया less than pi अगर यह सम क्या होता pi होता तो cyclic होता opposite angles है न तो cyclic नहीं आना चाहिए अब करके भी देख सकते हैं आप x y minus 2x plus 1 plus lambda times y y minus x minus 1 equal to 0 x square को coefficient y square को coefficient की equal कर रहा है तो हमारे पास क्या आ रहा है minus 2 is equal to lambda और x y को coefficient 0 कर रहा है तो क्या आ रहा है 1 equal to minus lambda तो यहां से lambda ही आ गया यहां से आ गया तो इसका मतलब क्या है quadriletal is not a cyclic quadriletal क्या 1 by 2 कहां से आ रहा है x square को coefficient यहां से 2 आ यहां से 2 आ यहां से कितना यहां minus 2 आ रहा है यहां वो dependent आ अपने lambda के थर multiply कर दिया यहां इधर किया हो था तो 1 by 2 बजाता है लेकिन overall कैसा है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है overall क्या रहा है overall क्या रहा है not cyclic यह techniques triangle और quadriletal के लिए जब tough equations हो तो बहुत ज़्यादा यूश्फुल है इसमें कोई doubt नहीं होना चीए ठीक है इसमें कोई doubt हो है क्या समझ आगे ने चीक